अलो स्टुडेंट्स, नुकलियर फिजिक्स के वीडियो लेक्षर की सीरीज की पिछली क्लास में हमने बात की थी एक्साटेर स्टेट ओफ डूटरोन के लिए उससे कहले हमने ग्राउंड स्टेट के लिए पढ़ा था दोनुगी केस में हमने solution find out किया था वो square well potential consider करके किया था और ये भी बताया था कि nuclear potential है वो square well type का ही नहीं कही type का हो सकता है square well type के लिए solution हाँ सμφस्य सिंपल था इसलिए हमने हो use किया था अब हम यहाँ यह चेक करेंगे कि nuclear potential है वो किस-kिस type का हो सकता है तो नेक्स्ट टोपिक हम स्टार्ट कर रहे हैं टाइप्स ओफ न्यूक्लियर पोटेंशियल न्यूक्लियर पोटेंशियल कितने टाइप का होगा ठीक है अब देखो the interaction interaction potential between two nucleons is considered सेंट्रल एनड एट्रेक्टिव इन नेचर ठीक है νूकलियो और नूकलियो जो पोटेंचिल लोगों का इस सा इसे करें किया है सेंट्रल और अट्रेक्टिव अब नूकलियर फोर्स की प्रोपर्टीज के बारे में हमने पहले स्टेडी किया था तो नुक्लियर पोटेंशिल वो सेंटरल नेशर का है अट्रेक्टिव हालांकि हमने यही बताया था कि उसमें एक जैसे नुक्लियर फोर्स के लिए भी कहा था कि काफी कम दिस्टिंस के लिए 0.5 फर्मी के आसपास के लिए उसमें एक रिपल्सिव कोर भी हो लेकिन इन जनरल हम क्या कहते हैं कि वो कैसे नेशर का होता है अट्रेक्टिव नेशर का होता है अब यह जो नुक्लियर पोटेंशिल है उसका कोई एक्जेक्ट मैथेमेटिकल फोर्मूला नहीं है और्रेक्टियर नेयरर इंटरस्डादियर थार μέ।ierte' आंटेटिकल व्या कि और्रेक्टियर नीयर पोर्मूला थार्च्टिव ट्रेक्टियर थाल kanन हो जार्मूला थाल कामूल bene, पूल लिए एा ट्या प्टे is not known ठीक है exact mathematical उसके लिए कोई equation या कोई फोर्मूला नहीं है the mathematical expression जो mathematical expression पोसिबल है उनकी हम यहां बात करेंगे first तो जिसका हमने solution फाइंड आउट किया था वही लेंगे square well potential ठीक है square well potential के लिए हमने solution फाइंड आउट किया था vr define ऐसे कर रहा हूँ मैं r zero to r note ले रहा हूँ और r greater than r note इसके लिए minus v note और इसके लिए क्या है zero ठीक है diagram हमने वहां भी बनाया था इसका यहां फिर बना लेते हैं देखो यह consider कर लिया vr ठीक है फिर यह ले लिया r यह हो गया r note यह 0 यह dip तो हो गया minus v note तो इस region मैं minus v note हो गया इस पारवाल दे region में क्या वजाएगा यह 0 यह जो पारट हो तो r less than r note वाला हो गया और यह क्या हो गया r greater than r note तो यह तो हो गया square value potential ठीक है second potential हम consider कर रहे है exponential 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 potential exponential exponential potential vr is equal to minus v note e raise to power minus r upon r note exponential का फेक्टर आराया इसलिए एक इस फोम का हो गया exponential डाग्राम इसका बनाए तो देखो इधर r ले रहा हूँ इधर ले रहा हूँ इधर ले रहा हूँ vr r is equal to 0 अगर लूँगा तो यह तो क्या हो गया 1 तो vr किसके बरावर आजाएगा minus v note तो r बरावर 0 पर यह हो गया minus का v note फिर जैसे जैसे या फिर इसको ऐसे पी तो लिख सकता हूँ minus v note upon e raised to power r upon r note जैसे जैसे r की value increase होगी यह क्या होगा जीर होगी और अग्रसर होगा ऐसे इस टाइप का करवाएगा ठीक है एक particular point जैसे मालनो r is equal to r note तो r बरावर r note अगर आपने ले लिया तो b क्या हो जाएगा minus v note by e तो इसके corresponding potential हो क्या हो जाएगा minus v note upon e तो इस टाइप का potential हो क्या होता है exponential potential next third type का potential इस टाइप का पोटेंशिल का राऊँ yukawa potential yukawa potential इस ये किस फोर्म का होगा vr is equal to minus v note e raised to power minus r upon r note upon r upon r note इस टाइप का जो potential होगा इस फोर्म का उसको क्या का जाएगा yukawa potential इसको graphically represent करूँ आर अरक्सिस ये भी आरक्सिस इस ही टाइप का होगा ये जैसा exponential टाइप का इसा कुछ होगा लेकिन वहाँ उसमें तो कहता आर इस उकल टू जी रो पे माइनस वी नोड था है यह आर इस उकल टू जी रो पे भी वह क्या है infinite की रग्सिस हो रहा है और जैसे जैसे ये हो रहा है ये कि दर की रग्सिस हो रहा है जी रो की रो पे तो थाइप का potential हो गया यू कावा potential fourth Gaussian potential Gaussian potential Gaussian potential का formula देखो इस टाइप का होगा V is equal to minus V note e raised to power minus R square upon R note square इस टाइप का formula होगा graphically represent करें इसको तो देखो graphically किस प्रका represent होगा इदर मैंने R ले लिया है इदर ले लिया V तो e raised to power minus R square upon R note है नहीं e का power square आ रहा है इसको क्या का जाएगा Gaussian potential क्योंकि अगर इदर भी अगर मैं consider करूँगा तो ऐसा इदर बनेगा यनि इसकी जो सेफ हो कैसे बनेगी Gaussian type की इसलिए इसको क्या का जाएगा Gaussian potential और फिप्त जो है वो है वो है वूड्स सेक्शन पोटनियल वोट्स सेक्शन पोटनियल इसका फर्मूला वी इगल तो minus V note upon 1 plus e raised to power minus r minus r note upon c c को एक constant है इसका graphical representation करें तो graphical representation कुछ इस type का होगा r axis v r axis देखो अगर r is equal to r note consider करूँ मैं यह मैंने माल लिया r note तो r is equal to r note consider किया तो यह 0 हो गया मतलब e raised to power 0 1 1 और 1 2 हो जाएगा उस case में तो v की value होगा क्या हो जाएगी minus v note by 2 ठीक और अगर r आपने 0 consider कर लिया r 0 consider कर लिया तो v की value हो जाएगी minus v note upon 1 plus something it means यह value जो है वो क्या हो जाएगी 1 से बड़ी हो जाएगी it means v की value हो minus v note से कम हो जाएगी तो अगर यह minus v note by 2 हो और यह अगर मैं minus v note 1 हो इसका मतलब r is equal to 0 पर यह ग्राफ यह कहीं उन्हे potential consider किये उनके द्वारा represent किया जा सकता है तो जब भी कभी nuclear potential की बात अगर हम करें तो किशी भी एक potential को लेकर उसका solution find out किया जा सकता है लेकिन सबसे simplest solution square well potential का होता है इसलिए जनरल ही जो भी कोई problem जैसे डूटे रोंग problem है या और कोई nuclear problem को हम solve करेंगे तो solution almost हम किस केज के लिए solve करेंगे square well के लिए इस class में में इतना है पढ़ेंगे धन्यवाद